Hello everyone, welcome to Unacademy. कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और बहुत अच्छे से आपके एग्जाम्स की प्रिपरेशन चल रही होगी। तो आप सभी के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मैं यहाँ पर लेके आया हूँ। वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि बहुत ही स्पेशल ऑफर है और इसके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है, ख़ासतौर पे उन लोगों के लिए जिन्होंने अभी तक एग्ज़ाम्स के लिए Subscription नहीं लिया है। और एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखिए, आपको बहुत अच्छा बेनिफिट होगा। तो सबसे पहले तो हम कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं हमारे जितने भी लर्नर्स हैं जो SSC JE में बहुत अच्छा रैंक लेके आए हैं। नेक्स्ट, ये जो इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है ये ऐसा है कि जो ऑफर्स मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ ये कोई सिंपल ऑफर नहीं है, बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग ऑफर है, ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 15% का ऑफ आपको मिल रहा है और एक्स्ट्रा मंथ्स भी आपको मिल रहे हैं। तो अगर आप इस कोर्स को परचेज़ करते हो तो आपको 15% का डिस्काउंट डेफिनेटली मिलेगा, साथ में कुछ एक्स्ट्रा मंथ्स भी आपको मिलेंगे। तो आपने लेट सपोज कि एक्स वाई जेड मंथ्स का ऑफर सेलेक्ट किया, उसमें कुछ 2 मंथ्स 3 मंथ्स आपको एक्स्ट्रा भी मिलेगा। आप कितना मंथ एक्स्ट्रा मिलेगा मैं अभी आपको दिखा दूंगा। नेक्स्ट, ये जो कोर्स है ये ऑल इन वन कोर्स है। इसमें आपका SSC JE, state AE JE और ख़ास तौर पे JSSC JE, BTSC JE, RSMSSB and DDA जो हमारे अपकमिंग एग्जाम्स हैं उनका भी पूरा तैयारी यहाँ पर हो जाएगा। नया बैच हमारा स्टार्ट हो रहा है 9 जून को। एक बेनिफिट आपको और यहाँ पर मिलेगा कि 15% डिस्काउंट तो मिल ही रहा है, लेकिन अगर आप यहाँ पर G A double one double one code लगाते हैं, if you apply the code as G A double one double one, आपको 5% का डिस्काउंट और मिल जाएगा। तो इन टोटल देखा जाए तो आपको 20% का डिस्काउंट मिल रहा है कोड लगाने के बाद। क्लियर है? अब ये बहुत लिमिटेड समय के लिए वैलिड है, ये सिर्फ 11 जून तक आपका ये ऑफर वैलिड रहेगा। 11 जून के बाद ये ऑफर वैलिड नहीं रहेगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि एक्स्ट्रा मंथ्स आपको कैसे मिलेंगे। ये देखिए, तो जो हमारा लेटेस्ट बैच है for all these exams including SSC JE also जो आपको अक्टूबर में देना है, इसमें 15% ऑफ है। लेकिन यदि आप 6 मंथ्स का कोर्स परचेज करते हैं, ध्यान रखिएगा ये सिर्फ 6 मंथ्स के कोर्स के लिए वैलिड है, एक साल या 2 साल के लिए वैलिड नहीं है। अगर आप 6 मंथ का कोर्स परचेज करते हैं, इसमें 2 मंथ्स आपको एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। तो कहने का मतलब इन टोटल आपको ये 8 मंथ्स एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, मतलब 8 मंथ्स का टोटल कोर्स मिल रहा है। तो 6 मंथ के कोर्स में आपको 2 मंथ एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, 8 मंथ्स का पूरा सिलेबस आपको मिलेगा। इसमें 15% डिस्काउंट है। और अगर G A double one double one लगाया आपने, ये कोड लगाया, तो आपको इसमें 5% का डिस्काउंट और मिल जाएगा। तो you will also get 5% extra discount. तो टोटल आपको 20% का डिस्काउंट मिल रहा है। तो जी कैपिटल है, ए कैपिटल है, 1111, सिर्फ 6 मंथ्स के कोर्स के लिए और 2 मंथ्स एक्स्ट्रा। तो 8 मंथ्स इन टोटल 20% डिस्काउंट में। इसके बाद आपको 5% और डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आप कोड लगा सकते हैं इसमें। ठीक है, अगर मैं इस बैच की जानकारी दूं आपको तो ये बैच हमारा 9 जून को स्टार्ट हो रहा है।
9 जून को स्टार्ट हो रहा है ये बैच आपका, 9 जून यानी कल से ही स्टार्ट हो रहा है। और इसमें जो सब्जेक्ट स्टार्ट हो रहा है वो है design of steel structure by Jaspal sir, और 12 बजे सर की क्लास चालू हो जाएगी 9 तारीख से। आप अवेल कर सकते हो इस पूरे कोर्स को by G A double one double one, twenty percent discount मिलेगा 6 मंथ्स के कोर्स के लिए और 2 Months Extra. चलिए, तो various exams which are covered are JSSC JE, BTSC JE, RSMSSB and DDA, including SSC JE and all state AE also. तो SSC JE भी इंक्लूडेड है इसमें। अगर आप कोर्स परचेज करते हो तो ऐसा नहीं है कि SSC की क्लासेस आप अवेल नहीं कर सकते। आप एक बार इस कोर्स को परचेज करोगे तो आप जितने भी लेक्चर्स हो चुके हैं उनको भी रिकॉर्डेड के फॉर्मेट में देख सकते हो और एक एक सब्जेक्ट आपके लिए लाइव होगा। अब कब लाइव होगा, कैसे लाइव होगा और कौन पढ़ाएगा वो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो जैसे अभी सर का लेक्चर स्टार्ट हो रहा है 9 तारीख से, जसपाल सर का, फिर उसके बाद एस्टिमेशन, कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन ये भी स्टार्ट हो जाएगा आपका बाय जसपाल सर और इधर बाय मी। तो ये स्लैश मतलब या तो जसपाल सर पढ़ाएँगे या तो मैं पढ़ाऊँगा, ऐसा है। दूसरा soil mechanics will be taken either by Amit sir और by Praveen sir. Surveying will be taken by Apoorv sir. Strength of material will be taken by Praveen sir, Ankit Jain sir. Theory of structure will be taken by Amit sir, Praveen Kumar sir. Concrete technology will be taken by Praveen Kumar sir. RCC will be taken by Amit sir और Apoorv sir. Environmental engineering will be taken by me. Fluid mechanics will be taken either by me और Praveen sir. Building material will be conducted by me और Praveen sir. Irrigation and hydrology will be taken by me और Praveen sir. Transportation will be taken by Ankit Jain sir. अब ये है, अगर मैं एक बेसिक सा आइडिया दूं, फॉर एग्जांपल अगर मेरा सब्जेक्ट कोई सा है तो एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग, इसमें हम लोग पूरा डिटेल में बात करते हैं वाटर सप्लाई इंजीनियरिंग की। वाटर सप्लाई इंजीनियरिंग में हम लोग बात करते हैं वाटर डिमांड। वाटर डिमांड के बाद हम लोग बात करते हैं what are the various sources of the water which are available. फिर हम लोग वाटर की क्वालिटी चेक करते हैं। एक बार वाटर की क्वालिटी पता चल जाए उसके हिसाब से हम पानी का ट्रीटमेंट करते हैं। पानी का ट्रीटमेंट करने के बाद हम लोग उसको स्टोर करते हैं सर्विस रिजर्वायर में और सप्लाई करते हैं एज़ पर द डिमांड। उसके बाद हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की बात करते हैं, तो various kind of distribution system and their layouts and pipe connections, valves, जितनी भी चीज़ें हैं सब कुछ अपन यहाँ पर बात करते हैं। एनवायरमेंटल पार्ट 2 में हम लोग बात करते हैं वेस्ट वाटर इंजीनियरिंग की। तो जो पानी आपने सप्लाई किया शहरों में वो पानी कन्वर्ट होता है वेस्ट वाटर में, 75 से 80% वेस्ट वाटर में कन्वर्ट हो जाता है वो। देन नेक्स्ट उसी वेस्ट वाटर की क्वालिटी हम लोग चेक करते हैं। बहुत सारे पैरामीटर हैं, डीओ है, सीओडी है, टीएचओडी है, टीओसी है, बीओडी है, पॉपुलेशन इक्विवेलेंट है, रिलेटिव स्टेबिलिटी है, BOD ultimate by C O D ratio है, COD by TOC ratio है। तो बहुत सारे क्वालिटी पैरामीटर्स हैं जो आपके वेस्ट वाटर के न्यूसेंस पोटेंशियल को गवर्न करते हैं।
इसके अलावा हम लोग बात करते हैं फिर डिस्पोजल ऑफ सीवेज एफ्लुएंट की, designing of sewers and sewerage system की बात करते हैं, ट्रीटमेंट ऑफ सीवेज की बात करते हैं। तो ये लिक्विड वेस्ट वाला पूरा पार्ट खत्म हुआ। फिर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट हमारा एक टॉपिक आता है, air pollution and noise pollution आता है। तो जितनी भी चीज़ें आपको मैंने अभी बताई सब कुछ हम लोग कवर करवाते हैं हमारे एग्ज़ाम के लिए। अब मैंने एक सब्जेक्ट के लिए बताया, बाकी सब्जेक्ट्स में भी ऐसे ही होता है। एक एक चीज़ आपको पूरा डिटेल में समझाई जाती है ताकि आपके एग्ज़ाम्स यहाँ पर अच्छे से क्लियर हो सकें, कॉन्सेप्ट आपको पूरा बढ़िया तरीके से समझ में आ जाए। ठीक है, तो आप कोई सा भी एजुकेटर यहाँ पर देखें, सब आपको बहुत डिटेल में पढ़ाते हैं। और जैसे मान लीजिए मेरे कुछ क्लासेस पहले से भी हो चुके हैं यहाँ पर, जैसे एफएम मेरा पहले से हो चुका है, इरिगेशन हाइड्रोलॉजी मेरा पहले से हो चुका है, ओसीएफ मेरा एक बार हो चुका है। तो जो चैप्टर्स मेरे पहले से हो चुके हैं आप उनको एज अ रिकॉर्डेड लेक्चर भी देख सकते हैं जब तक वो सारे सब्जेक्ट्स आपके लाइव फॉर्मेट में नहीं हो रहे। तो आपको अगर पहले से काफ़ी कुछ आता है, आप मल्टीपल सब्जेक्ट एक साथ पढ़ सकते हैं। ये बेनिफिट आपको unacademy ऐप पे मिलेगा। बाकी जब भी कोर्स लाइव होगा आप उस समय तो अटेंड कर ही सकते हैं और एक एक सब्जेक्ट आपके लिए लाइव होगा और कौन पढ़ाएंगे आपको वो भी यहाँ पर दिख रहा है। अप्रॉक्सीमेटली कितने आवर्स का कोर्स रहेगा वो भी आपको यहाँ पर दिख रहा है। ठीक है, तो ये एक अनाउंसमेंट आप लोग के लिए करना था। तो स्पेशल ऑफर है 15% का discount plus 2 Months Extra और G A double one double one लगाने के बाद आपको 5% का और डिस्काउंट मिलेगा, लेकिन सिर्फ 6 मंथ के Subscription पे, ये ध्यान रखिएगा। 11 जून को ऑफर एंड हो रहा है, उसके पहले आप कोर्स को परचेस कर लीजिए और बहुत अच्छे से अपनी प्रिपरेशन को करिए। Thank you everyone, may God bless you all, have a nice day, bye bye.